हाय वेलकम बैक, मैं नरेंद्र कुमार आपका अपना ही चैनल STOCK ADVICE पे बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे zomato IPO के रिव्यू के बारे में एंड उसका डिटेल को समझेंगे। तो इस वीडियो को आखिरी तक देखिएगा ताकि आपको सारी की सारी जानकारी मिल सके। और दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले करता हूं छोटा सा रिक्वेस्ट, अगर हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और उसके बाद बेल आइकन को क्लिक करना नहीं भूलिएगा, ताकि जब भी मैं वीडियो आपको इंफॉर्मेटिव वीडियो अपलोड करता हूं तो आप तक उसका नोटिफिकेशन पहुंच सके। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और समझते हैं इसका IPO के बारे में। तो देखिए दोस्तों, जोमेटो जो है एक अपना IPO ला रहा है और वहां पे हम लोग को निवेश करनी है या नहीं करनी है, लिस्टिंग कितना मिल सकता है, जिस पे बात कर रहे हैं। तो जी हाँ दोस्तों, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए सबसे पहले जब IPO की मैं बात करता हूं या IPO में आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो सबसे पहला आपका माइंड में एक सवाल आना चाहिए कि भैया कंपनी का क्या स्ट्रेंथ है, राइट। जब तक कंपनी की स्ट्रेंथ को नहीं समझेंगे, कंपनी के बिजनेस मॉडल को नहीं समझेंगे, आप उसमें निवेश नहीं कर सकते। आपको उस, तब तक आपको निवेश नहीं करनी है जब तक कि आप कंपनी के बिजनेस के बारे में, उसके मॉडल के बारे में नहीं समझ लेते हैं। तो अगर आप यहाँ पे बात करेंगे तो जो जोमेटो है वो एक ज़बरदस्त फूड अपने कंपटीटर के मुकाबले में एक लीडिंग ब्रांड बन चुका है। एक फूड सर्विस जिसको बोलते हैं ना कि आपको घर भैया पहुंचा रहा है, रेस्टोरेंट का खाना घर पे पहुंचा रहा है, राइट। तो ये फूड सर्विस डिलीवरी का एक अच्छा प्लेटफॉर्म बन चुका है। और ये बहुत ही, मैं बता दूं कि अपने कंपटीटर के हिसाब से ये बहुत ज़्यादा कस्टमर बेस बनाया है इंडिया में। और यहाँ पे आप देखेंगे कि मेट्रो सिटी को छोड़ के छोटे शहर में भी ये जोमेटो ने अपने पैर को पसारना शुरू किया है और यहाँ से इसका एक एडवांटेज मिल रहा है। और यहाँ पे आप देखेंगे तो एक अच्छा नेटवर्क भी तैयार हो चुका है रेस्टोरेंट के साथ और डिलीवरी पार्टनर के साथ में। तो ये तो एक इसका कॉम्पिटिटिव एडवांटेज है। अब इस पे मैं थोड़ा सा आगे मैं बात करूंगा कि इसमें और क्या-क्या हो सकता है, इसमें क्या-क्या इसका एक बोलते हैं ना कि रिस्क क्या है, बिजनेस में रिस्क क्या है, मैं अभी आगे बात करने वाला हूं, तो आगे वीडियो को स्किप नहीं कीजिएगा, देखते जाइए। और अगर बहुत सारे लोग होते हैं कि लिस्टिंग गेन सर कितना मिलेगा, तो देखिए लिस्टिंग गेन इसमें मैं बता रहा हूं अभी ग्रे मार्केट का हिसाब से अगर आप देखेंगे तो अगर ये ओवर सब्सक्राइब के कैसे होता है, बट ये आपको 13% टू 70% आपको लिस्टिंग गेन दे सकता है, राइट। तो इसमें आप अगर लिस्टिंग गेन के लिए करना चाहते हैं तो आपको एक हिसाब से करना पड़ेगा। और ये आपको लॉन्ग टर्म के लिए क्या होगी मैं अभी आगे आपको बात कर रहा हूं, राइट। तो आपको सबसे पहले देखिए कि IPO का क्या है, थोड़ा डिटेल को समझते हैं और उसके ऑब्जेक्टिव को समझते हैं कि IPO किस लिए आया है। तो आप देखेंगे ध्यान से दोस्तों तो 9,375 करोड़ रुपए का इशू साइज है, यानी कि जोमेटो जो है 9,375 करोड़ रुपए का IPO लाया है। और इसका ऑब्जेक्टिव क्या है आप देख सकते हैं, मैं लिख के रखा हूं कि इसको ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक ग्रोथ की जरूरत है, जिसके कारण ये फंडिंग का ये लाया है।
फंड एकत्रित कर रहा है। अब यहाँ पे देखिए कि आपको 9000 में आपको जो फ्रेश इशू है वो है 9000 रुपये करोड़ रुपए का और तीन सौ पचहत्तर रुपये है ऑफर फॉर सेल इक्विटी का। तो इस पे मैं अलग से वीडियो बना दूंगा कि ऑफर फॉर सेल क्या होता है और थोड़ा सा इसका डिटेल को समझें कि इसका कब IPO आ रहा है, इसका कब क्या आ रहा है। लेकिन थोड़ा सा यहाँ पे दोस्तों मैं एक बात को रखना चाहूँगा बहुत ही सिंपल वे में कि आपको यहाँ पे आप अगर ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे एक जो प्राइस बैंड जो बनाया गया है उसको थोड़ा ध्यान से देखिएगा, बहत्तर से छिहत्तर रुपया। और यहाँ पे एक जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि चौदह से शुरू हो रहा है IPO चौदह जुलाई दो हज़ार इक्कीस से, और इसका क्लोजिंग होगा सोलह जुलाई दो हज़ार इक्कीस को, ठीक है। और आप थोड़ा सा इसका देखें रजिस्टर जो जो रजिस्ट्रार है वो है link in time India PVT limited, ठीक है। अब यहाँ पे थोड़ा सा और समझना है दोस्तों कि यहाँ पे जो सबसे बड़ी बात है कि आपको लिस्टिंग एनएसई बीएसई दोनों पे हो रही है। आपको IPO का जो लिस्टिंग डेट है टेंटेटिव में आपको सत्ताईस जुलाई का है। लेकिन यहाँ पे एक विशेष बात है जो मैं बात कर रहा हूँ कि एक इंडिविजुअल आपको एक लोट आप मिनिमम कर सकते हैं, मैक्सिमम में आप तेरह लोट कर सकते हैं। और यहाँ पे एक चीज़ और देखने वाली बात है कि यहाँ पे जो ये पूरा इशू है उसमें आपको जो परसेंटेज वाइज अगर मैं आपको बता दूं तो ये मात्र दस परसेंट जो है वो रिटेल के लिए है, ठीक है। रिटेल इन्वेस्टर जिसको हम लोग बोलते हैं उसके लिए मात्र ये दस परसेंट है। जितना भी हुआ है उसमें आपको मैं बता दूं कि क्यूआईबी जो होते हैं पचहत्तर परसेंट के लिए है, एनआईबी के लिए पंद्रह परसेंट है और जो दस परसेंट बढ़ते हैं उसी को रिटेल के लिए दिया गया है। मीन्स कि ये जो कंपनी है ऐसे तो आप देखेंगे तो पच्चीस परसेंट तक रिटेल के लिए इसमें कोटा रहता है, लेकिन यहाँ पे जो है इसको मात्र दस परसेंट किया गया है। तो ये सेबी ने इसलिए किया है क्योंकि ये बहुत ऐसा नहीं कि बहुत अच्छा परफॉर्म करेगा ऐसा कुछ करेगा, क्योंकि इसमें थोड़ा सा रिस्क की ये दिखा है सेबी को, तो सेबी ने इसको मात्र रिटेल निवेशक के लिए दस परसेंट रख दिया है कि शायद इसमें ज़्यादा रिटेल निवेश ही नहीं करे। बात को समझ पा रहे हैं? तो क्योंकि रिटेल को रिस्क में नहीं समझ होती है तो जिसके कारण उनको दिक्कत हो जाती है। लेकिन क्यूआईबी वगैरह रिस्क समझते हैं, सारी चीज़ें उन लोग को पास नॉलेजेबल पर्सन होते हैं, तो उन लोग के लिए पचहत्तर परसेंट और एनआईबी के लिए पंद्रह परसेंट का एक कोटा रखा गया है। तो पंद्रह, पचहत्तर, पंद्रह और दस परसेंट आपको ये समझ में आ गया है। अब यहाँ पे देखिए कि दोस्तों आपको सीधा सीधा बता दिया कि आपको एक लोट के लिए आपको चौदह हजार आठ सौ बीस रुपये लगेंगे और आपको मैक्सिमम आप एज ए इंडिविजुअल आप मैक्सिमम तेरह लोट ही कर सकते हैं, जिसका आपका एक लाख बानवे हजार छः सौ साठ रुपया लगने वाला है। अब इसमें IPO के लिए अगर आप ये करना चाहते हैं कि लिस्टिंग गेन, तो लिस्टिंग गेन की मैं बात किया ग्रे मार्केट के प्रीमियम के हिसाब से कि आपको ये तेरह से लेके आपको सत्रह परसेंट बीस परसेंट तक मिल सकता है।
तो यही है दोस्तों, अगर आप करना चाहते हैं तो आप बिल्कुल कीजिए। अगर आपके पास नहीं कर सकते हैं आप, अगर आपको IPO करना नहीं आता है तो आपको जो है देखिए मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक अकाउंट ओपनिंग का लिंक आपको दे रहा हूं, वहां पे जाइए, अकाउंट ओपनिंग कराइए और आपको गाइड किया जाएगा। कोई भी IPO आता है इन फ्यूचर या जोमेटो के लिए तो वहां पे आपको स्टेप बाय स्टेप आपको गाइड कर दी जाती है कि आपको किस तरीका से IPO अप्लाई करते हैं। और मैं उसका एक वीडियो भी बनाया था कि IPO को किस तरीका से अप्लाई करते हैं, तो उस वीडियो को मैं आई बटन पे लिंक दे रहा हूँ, तो वहाँ से आप इसको जाके देख के आप जो है जोमेटो का IPO या फ्यूचर में जो भी IPO आ रहा है उसका जो है दोस्तों आप इसका इस्तेमाल करके आप उसमें IPO लगा सकते हैं। अब मैं बात करता हूं रिस्क की। तो दोस्तों रिस्क की मैं अगर बात कर लूं तो देखिए ध्यान से कि यहाँ पे अब जो ये फूड जो डिलीवर कर रहा है, यहाँ पे कहीं बहुत बड़ा प्लेयर अमेजन भी इंटर कर रहा है। अमेजन जो है बहुत बड़ी कंपनी है और अगर वो इसमें आती है तो कहीं ना कहीं एक इसका जोमेटो का जो है बहुत बड़ा कंपटीटर हो जाएगा। और इसमें अभी ऐसा कोई इंटर बैरियर नहीं है कि इसमें इंटर बैरियर की इस बिजनेस में इंटर करना बहुत ऐसा है, तो इस बात को भी ध्यान में रखना है। और इंटर बैरियर पे मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा, मगर अभी मैं इतना शॉर्ट में बताता हूं कि इंटर बैरियर का मतलब होता है कि आप उस बिजनेस में इंटर करने के लिए कोई जब अगला व्यक्ति उसको आए या अगला कोई कंपनी उसमें आए तो उसको बहुत ज़्यादा मशक्कत करना पड़ता हो। मतलब ये नहीं कि चलो आए और बिजनेस शुरू, इसमें ज़्यादा कोई कंपटीटर ही नहीं है, राइट। तो अब जैसे मैं आपको बता दूं, जैसे अभी अगर मैं एक एग्जांपल के लिए आपको बता दूं तो इंटर बैरियर कहाँ पे है, टेलीकॉम में। आप देखिए तो जियो ने एक इंटर बैरियर लगा दिया। अब वहां पे कोई भी टेलीकॉम कंपनी इंडिया में आने से पहले 10 बार सोचना पड़ेगा, क्योंकि इसके पास बहुत बड़ा नेटवर्क तैयार है, बहुत बड़ा कस्टमर बेस है। तो अब ये इंटर बैरियर क्रिएट कर गया है। तो इस तरीका से मैं आपको बता रहा हूं कि ये इंटर बैरियर यहाँ पे नहीं है। आज जोमेटो है, स्विगी है, अमेजन आ रहा है, हो सकता है कि अमेजन को देख के फ्लिपकार्ट आ जाए। तो इन सारी चीजें पे अभी इंटर बैरियर नहीं है, अभी इसमें संभावना भी है, तो अभी बिजनेस की अपॉर्चुनिटी भी है, तो यहाँ पे थोड़ा सा कॉम्पिटिटिव सारी चीजें होने वाली है। अगर हम लोग निवेश करते हैं तो हम लोग को इस बात को भी ध्यान में रखना है कि बिजनेस में प्रॉफिटेबल होना चाहिए, ठीक है। तो ये बिजनेस अभी तो उतना प्रॉफिटेबल नहीं है, तो आगे आने वाला समय में प्रॉफिटेबल बिल्कुल हो सकता है। लेकिन आप ध्यान से देखिएगा, अगर एज अ कस्टमर तो आप तो चाहिए कि हमको डिस्काउंट मिले, जोमेटो पर 50% 60% डिस्काउंट आप यूज किए होंगे। लेकिन जब आप इन्वेस्टर हैं, आप इन्वेस्ट करते हैं, तो आपको ये चाहिए कि भैया मेरा जो बिजनेस है उसमें डिस्काउंट धीरे धीरे कम हो जाए, क्योंकि डिस्काउंट कम होगा तो आपका प्रॉफिट बढ़ेगा, ठीक है। और जब आप कंपनी का प्रॉफिट बढ़ेगी तो आप एज ए इन्वेस्टर हैं तो आपका भी वेल्थ क्रिएट होगा। तो ये था दोस्तों एक छोटा सा रिव्यू, एक छोटा सा डिटेल आपको डेट वाइज पूरा डिटेल में आपको समझ में आया होगा और छोटा सा समय में मैं आपको सारी चीज़ें रखने की कोशिश किया। तो वीडियो कैसा लगा आप ज़रूर बताइएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा कि लोगों तक वीडियो पहुंच सके और इसका बेनिफिट वो ले पाएँ। ठीक है दोस्तों, तो आज का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।